गाय व भैंस को दिए जाने वाला चारा या बाटा, जो कि वेटनरी यूनिवर्सिटियों में एनिमल न्यूट्रिशन पशु पोषण के स्पेशलिस्टों द्वारा तैयार किए गए मानकों पर खरा उतारा जाता है, उसको जानने के लिए वीडियो के अंदर बने रहें। सभी पशुपालक साथियों को Ram Ram. Rama vet and dairy Gyan YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे जो डेयरी पशु हैं, अपने गाय भैंस हैं, उनको दिए जाने वाला चार्ट या बाटा है उस किस सिद्धांत पर तैयार करना चाहिए जिसके अंदर प्रोटीन की भी भरपूर मात्रा हो, फैट की भी भरपूर मात्रा हो, ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट भी उसके अंदर प्रचुर मात्रा में हो, एनर्जी भी उसके अंदर हो, तो सभी प्रकार के विटामिन मिनरल भी उसके अंदर अवेलेबल हो। तो ऐसा जो feed formula है वो कैसे तैयार करें, तो feed formula जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहे। आपको आज ऐसा feed formula बताएंगे जिसमें सब कुछ मिलेगा, आपको प्रोटीन भी मिलेगी, एनर्जी भी मिलेगी, वसा भी मिलेगा, विटामिन मिनरल भी मिलेंगे। तो चलिए साथियों वीडियो शुरू करते हैं। वर्तमान समय में साथियों, जैसा कि यूट्यूब पे आपने देखा भी होगा कि क्लेम करते हैं कि मेरे ही भैंस 20 किलो दूध देती है, मैं उसको 15 किलो दाना या बाटा खिलाता हूँ। मेरी भैंस 25 किलो दूध दे रही है, मैं इसको 18 किलो 20 किलो दाना या बाटा खिलाता हूँ। तो ये कहीं ना कहीं पशुओं के साथ खिलवाड़ है साथियों, मानो या ना मानो ये खिलवाड़ है जो अपने फायदे के लिए पशुओं के साथ किया जाता है, ये बेजुबानों के साथ किया जाता है। तो आज साथियों हम आपको जो इनके निर्धारित मापदंड हैं, गाय भैंस को कितना दाना देना चाहिए, दाना मिश्रण या बाटा देना चाहिए, वो आपको इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। तो साथियों सबसे पहले तो आप चर्चा कर ले कि दाना कितना देना चाहिए पशु को। जैसे देसी गाय या विदेशी गाय हैं जो, उनको अपने को दाना देना है, दाना मिश्रण ढाई किलो दूध के ऊपर एक किलो दाना। जैसे जो पशु दस किलो दूध दे रहा है उसको आप चार किलो दाना दें, इससे ज़्यादा ना दें। जो गाय बीस किलो दूध दे रही है उसको आप आठ किलो दाना बाटा दे सकते हैं। उसी प्रकार भैंस को दो किलो दूध के ऊपर एक किलो दाना या बाटा देना है। जैसे दो भैंस बीस किलो दूध दे रही है उसको आपको दस किलो दाना या बाटा खिलाना है। और जैसे साथियों पशु गाभिन है, वो ड्राई हो गया, दूध नहीं दे रहा, गाभिन है, तो उस स्थिति के अंदर जो भैंस है उसको साढ़े तीन से चार किलो दाना या बाटा देना चाहिए बॉडी वेट के हिसाब से। जैसे थोड़ी भारी है तो चार किलो दे दें, थोड़ी लो बॉडी वेट है तो उसको साढ़े तीन किलो दें। और उसी प्रकार जैसे गाय है, ड्राई गाय, प्रेग्नेंट गाय, तो उसको आप तीन किलो दाना बाटा जरूर दें। या फिर देसी गाय है उसको आप ढाई किलो भी दे सकते हैं दाना या बाटा। तो ये तो साथियों कितनी मात्रा देनी चाहिए पशु को दूध के हिसाब से या फिर उसके प्रेगनेंसी राशन के हिसाब से, मेंटेनेंस के हिसाब से, वो बात हो गई। अब यहाँ पे चर्चा करेंगे जो फीड फार्मूले की बात कही थी उस पर कि कैसा फीड तैयार करें जिसके अंदर सभी चीज़ें, सभी न्यूट्रिएंट्स मिलें।
तो उसके अंदर आपको सबसे पहले लेना है खड़ी। खड़ी के अंदर आपको बिनौला की खड़ लेनी है पंद्रह किलो। ये फॉर्मूला हम सौ किलो जो फीड है उसके लिए बना रहे हैं। और पंद्रह किलो ही आपको सरसों की खड़ लेनी है, तो आपको टोटल तीस किलो आपकी खड़ हो गई। इसी के साथ चने का छिलका या चने की चूरी बोलते हैं, दस किलो आपको वो लेनी है और दस किलो ही आपको सोयाबीन की चूरी या सोयाबीन का छिलका लेना है। ये हो गया आपका पचास किलो। इसके अंदर जो फैट भी आ गई और इसके अंदर चने और सोयाबीन में साथियों इसकी जो पूरी प्रोटीन है पशु को देने वाली, वो प्रोटीन भी आ गई। अब बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट और ऊर्जा के लिए क्या दें। तो ये आपका पचास किलो हो गया। अब दूसरे पचास किलो पार्ट में आपको देना है गेहूं का दलिया बीस किलो लेना है, उसी के साथ मक्का का दलिया लेना आपको दस किलो और जौ का दलिया दस किलो, क्योंकि ये feed farmula हम गर्मियों के हिसाब से बता रहे हैं, तो यहाँ आप बाजरे के दलिया की जगह जौ का दलिया लें दस किलो। और दस किलो साथियों राइस ब्रान बोलते हैं या चावल का छिलका बोलते हैं, चावल की पॉलिश बोलते हैं, वो उपलब्ध हो जाए तो आप वो ले सकते हैं, या फिर आप ग्वार की चूरी या ग्वार का छिलका भी ले सकते हैं। दस किलो इन दोनों में से आपको लेना। ये हो गया आपका पचास किलो। तो पचास पचास सौ किलो आपका फीड तैयार हो गया। और अब इस सौ किलो फीड को जैसा कि आपको बताया है कि भाई देसी गाय या विदेशी गाय को ढाई किलो दूध पर एक किलो दाना बाटा देना है और भैंस को दो किलो दूध पे एक किलो दाना बाटा देना है, उस हिसाब से आप ये फीड तैयार करके दें। और इसके साथ आपको डेली पचास ग्राम सादा नमक और जो पशु ताज़ा ब्याया हुआ है, अत्यधिक प्रोडक्शन पे है, उसको सत्तर से अस्सी ग्राम या सौ ग्राम तक मिनरल मिक्सचर दें। अदरवाइज जो बाखड़ा है या शुष्क चल रहा है उसको चालीस से पचास ग्राम मिनरल मिक्सचर ज़रूर दें। तो ये feed farmula साथियों पशुओं को खिलाएं। इस हिसाब से फीड फॉर्मूले के हिसाब से आप दाना बाटा पशुओं को देंगे, आपको कम फीड और कम खर्चे में ज़्यादा दूध देगा, कम खर्चे में ज़्यादा प्रोडक्शन मिलेगा आपको। और इसके अंदर पशु के शरीर में आवश्यक होने वाली सभी चीज़ें इसके अंदर उपलब्ध हैं। वसा भी है, प्रोटीन भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है, ऊर्जा भी है, विटामिन मिनरल भी हैं। तो साथियों वीडियो पसंद आए तो अधिक से अधिक साथियों तक, पशुपालक साथियों तक शेयर करें, ताकि वो इस फीड फॉर्मूले से अपने पशुओं को फीड दे सके और अत्यधिक लाभ ले सकें। और अगर आपको कोई किसी प्रकार की सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।